नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel R K Yojana पर। pm kisan sammannidhi yojana का लाभ ले रहे सभी किसानों के लिए आज की यह एक महत्वपूर्ण और ज़रूरी खबर है। केंद्र सरकार द्वारा 17वीं किस्त के 2000 रुपये किसानों के बैंक खाते में ट्रांसफ़र करने से पहले एक नई पेंशन लिस्ट को जारी किया है। जिन किसानों का नाम इस नई लिस्ट में शामिल ही नहीं है, इस नई लिस्ट में नाम ही नहीं है, उन किसानों को 17वीं किस्त भी नहीं मिल पाएगी। 17वीं किस्त के 2000 रुपये उन किसानों के बैंक खाते में ट्रांसफ़र नहीं सरकार कर पाएगी। क्या आपका नाम इस नई लिस्ट में है या फिर नहीं है? आप घर बैठे अपने मोबाइल फ़ोन से pm kisan sammannidhi yojana की इस नई लिस्ट में अपना नाम कैसे चेक कर सकते हैं, कैसे देख सकते हैं, वह तरीका हम आपको इस वीडियो के माध्यम से बताने जा रहे हैं। ऐसे चेक करें लिस्ट में अपना नाम, कैसे चेक किया जाता है तरीका आपको बताया जाएगा। वीडियो की शुरुआत करने से पहले हमारा आपसे निवेदन है, यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा, साथ ही बेल आइकन के बटन को प्रेस करना ना भूलें, ताकि जो हमारी वीडियो का नोटिफिकेशन है वह सबसे पहले आपको प्राप्त हो और आप सबसे पहले ही उसका लाभ उठा सके। चलिए वीडियो की शुरुआत कर लेते हैं। केंद्र सरकार द्वारा pm kisan sammannidhi yojana की जो नई लिस्ट जारी की गई है किसानों की, उसमें अपना नाम कैसे देख सकते हैं वह चेक करने के लिए आपको सबसे पहले अपने मोबाइल फ़ोन में गूगल क्रोम ब्राउज़र को ओपन कर लेना है, जैसे हमने ओपन किया हुआ है। ओपन करने के बाद यहाँ पर आपको सर्च करना है pmkisan. pmkisan लिखकर आपको सर्च करना है। जी हाँ, pmkisan हमने यहाँ पर लिखा और इसको हम सर्च कर देते हैं। अब जैसे हमने सर्च किया, देखिए यहाँ पर लिखा आ चुका है pm kisan sammannidhi लिखा हुआ है। यहाँ पर आपको इस पर क्लिक करना है। चलिए हम क्लिक कर देते हैं। क्लिक हमने किया और देखिए pm kisan sammannidhi की जो ऑफिशियल वेबसाइट है, पोर्टल है, हम उसको उस पर आपको लेकर आ चुके हैं। पढ़ सकते हैं, honourable prime minister will released sixteenth installment PM Kisan scheme 28 फरवरी 2024, यानी कि माननीय प्रधानमंत्री जी द्वारा 16वीं किस्त के 2000 रुपये 28 फरवरी 2024 को ट्रांसफ़र किए गए थे डीबीटी के माध्यम से। अब नीचे यहाँ पर आपको आना है, यहाँ पर देखिए फार्मर कॉर्नर लिखा हुआ है। इस फार्मर कॉर्नर में यहाँ पर आपको एक इन सभी आइकन में से एक बेनिफिशरी लिस्ट का आइकन नज़र आ रहा होगा। जी हाँ, बेनिफिशरी आइकन, इसी पर बेनिफिशरी आइकन लिस्ट पर आपको क्लिक करना है। हमने क्लिक किया। अब क्लिक होने के बाद देखिए अगला पेज हमारे सामने ओपन होने जा रहा है और जहाँ पर ओपन भी हो चुका है, आप पढ़ सकते हैं बेनिफिशरी लिस्ट, लेटेस्ट लिस्ट है pm kisan samman nidhi yojana की। अब सबसे पहले यहाँ पर क्लिक करके किसानों को अपने राज्य का चुनाव करना है जिस राज्य के वह निवासी हैं। हम यहाँ पर उत्तर प्रदेश का चुनाव कर लेते हैं। अब देखिए जो ज़िला है, अब यहाँ से किसानों को अपना ज़िले का चुनाव करना होता है। हम किसी एक ज़िले का यहाँ से चुनाव कर लेते हैं, ठीक है, किसी एक ज़िले का। तो जो आपका ज़िला है आपको अपने ज़िले का चुनाव करना है। अब यहाँ पर जो आपकी तहसील है, सब डिस्ट्रिक्ट, उसका आपको चुनाव करना है। चलिए हम इसका भी चुनाव कर लेते हैं। अब यहाँ पर जो आपका ब्लॉक है, अपने ब्लॉक का क्लिक करके चुनाव कीजिए। हम ब्लॉक का भी चुनाव कर लेते हैं। अब जो यहाँ पर बोल रहे हैं कि आप अपना क्लिक करके अपने गांव का चुनाव कीजिए जिस गांव के आप निवासी हैं, जिस गांव में आप रह रहे हैं। तो चलिए यहाँ पर क्लिक करके हम गांव का भी चुनाव कर लेते हैं। चुनाव हमने कर लिया है। देखिए सबसे पहले हमने अपने राज्य का चुनाव किया, अपने ज़िले का चुनाव किया, अपनी तहसील का, अपने ब्लॉक का, अपने गांव का। अब यहाँ पर गेट रिपोर्ट पर हम क्लिक कर देते हैं। चलिए क्लिक हमने किया और देखिए हमारे सामने लिस्ट ओपन हो चुकी है हमारे गांव की, जितने गांव इसमें, हमारे गांव में जितने किसान हैं। फॉर एग्जांपल हम आपको समझा रहे हैं, ठीक है। तो इसी प्रकार से देखिए यहाँ पर जो पहली लिस्ट है उसमें आपको 50 किसान नज़र आएंगे। अब देखिए यहाँ पर पहला लिखा हुआ है सीरियल नंबर 1 और यहाँ पर किसानों का नाम है और यहाँ पर महिला है या पुरुष है, यहाँ पर यह भी दिखाया गया है। देखिए फीमेल या एम, जो महिला है तो एफ लिखा मिलेगा और यदि पुरुष है तो एम लिखा मिलेगा। यहाँ पर इस लिस्ट में किसानों को अपना नाम देख लेना है, चाहे आप किसी भी राज्य के किसान हो सकते हैं। इसी प्रकार से लिस्ट में आप अपना नाम देखिए। अब देखिए इसमें पहले यहाँ पर इस गांव में केवल 30 ही किसान हैं। अब यदि 30 से ज़्यादा होते तो यहाँ पर पहली लिस्ट 50 किसानों की खुलती, और यदि 50 से ज़्यादा होते यानी कि 70 हैं या फिर 150 किसान इस गांव में हैं जो इस योजना का लाभ ले रहे हैं, तो यहाँ पर आपको नेक्स्ट का क्लिक करने का क्लिक ऑप्शन आता। तो यहाँ पर क्लिक करके आ, पूरी लिस्ट में इसी प्रकार से लिस्ट में आप अपना नाम चेक कर सकते हैं। तो देखिए इसी प्रकार से लिस्ट आपके सामने भी ओपन हो जाएगी। यदि इस लिस्ट में आपका नाम है तो आपको 17वीं किस्त के 2000 रुपये दे दिए जाएंगे।
और यदि इस लिस्ट में आपका नाम शामिल ही नहीं है तो 17वीं किस्त आपके बैंक खाते में ट्रांसफ़र नहीं की जाएगी। तो ऐसी स्थिति में pmkisan के पोर्टल पर आपको आना है और यहाँ पर नो your status पर स्टेटस पर क्लिक कीजिए। अपना लैंड सीडिंग का कार्य देखिए कंप्लीट है या नहीं, अपना ई के वाई सी का कार्य चेक कीजिए, अपना आधार बैंक अकाउंट सीडिंग का कार्य देखिए कि या क्या वह सही है या कंप्लीट है। यदि आपका लैंड सीडिंग का कार्य कंप्लीट होगा तो यस लिखा मिलेगा, और यदि ई के वाई सी कार्य कंप्लीट होगा तो यस लिखा मिलेगा, और यदि आपका आधार बैंक अकाउंट सीडिंग का कार्य कंप्लीट है तो यस लिखा मिलेगा। यदि इनमें से कोई भी एक कार्य अधूरा है तो वहाँ उसके सामने आपको नो लिखा मिलेगा। जी हाँ, इसी प्रकार से आप पता कर सकते हैं। आज की जानकारी में बस इतना ही। यदि आपको हमारी दी हुई जानकारी पसंद आई तो वीडियो को जरूर लाइक कर दीजिएगा। आपके एक लाइक से हमें बहुत ज़्यादा मोटिवेशन मिलता है। और यदि जानकारी को लेकर मन में कोई सवाल है, डाउट है, पूछना चाहते हैं, नीचे कमेंट बॉक्स में अगर पूछ सकते हैं, सभी सवालों का जवाब आपको दे दिया जाएगा। लास्ट में हम निवेदन यही करेंगे, चैनल को सब्सक्राइब और साथ ही बेल आइकन के बटन को प्रेस करना न भूलें। अब हम आपसे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।